Hi friends, safety for all zero one channel पर आप सब लोगों का स्वागत है। आज हम लोग बात करेंगे forklift का SAFE DRIVE कुछ ऑपरेशन के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं, देख लेते हैं एक एक करके। सबसे पहले जो है, आप जो forklift चला रहे हैं ना, तो स्लो चलाइए। ये रेस नहीं है ना, रेस का ज़रूरत नहीं है। टाइम एक थोड़ा सा ले लीजिए, कोई टेंशन नहीं है। और फोर्क जो है बहुत ऊपर मत उठाइए उसको, एक्सीडेंट होने का ये बहुत कारण हो जाता है। बहुत सारा साइड पे देखिएगा फोर्क को बहुत ऊंचा कर दिया है लोड को, ये एक्सीडेंट होने का बहुत चांस होता है, ये मत करिए। उसके बाद मान लीजिए जब आप ऊपर कोई जो आपका सरफेस है थोड़ा ऊपर की तरफ है, तब क्या कीजिएगा, लोड आगे रखिएगा, forklift गाड़ी को पीछे रखिएगा। ठीक अभी उल्टा करना पड़ेगा, जब आप मान लीजिए नीचे की तरफ आ रहे हैं, आपका सरफेस नीचे की तरफ है ना, तो रिवर्स करना पड़ेगा, मतलब लोड पीछे रहेगा, गाड़ी पहले रहेगा। ओके, इसमें एक्सीडेंट होने का चांस बहुत कम हो जाता है। और जब मान लीजिए आप रिवर्स कर रहे हैं या कुछ टर्न ले रहे हैं ना, तो देखिएगा पीछे वाला जो है लोड है वो सब देख लीजिएगा एक बार। ये भी एक्सीडेंट होने का बहुत कारण होता है, एक्सीडेंट ये इस समय का एक्सीडेंट होता है। तो यही था आज का टॉपिक। अगर ये टॉपिक अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, दोस्त लोगों से शेयर कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Okay, bye, thank you.